साथियों नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी हो या सेट की तैयारी हो, अच्छी चल रही होगी। असिस्टेंट प्रोफेसर की एग्ज़ाम जो है चार अगस्त को होने वाली है, दो महीने बचे हैं। आज जो है तीन जून है, थ्री जून, तो समय कम बचा है और अच्छे से आप तैयारी करते रहें, रिवाइज़ करते रहें। बहुत सारी चीज़ें हैं पढ़ने को, समय को वेस्ट ना करें, समय का यूटिलाइजेशन अच्छे से करें और जो भी आपके पास कंटेंट है उसको पढ़ते रहें। जो भी आपको एक्स्ट्रा कंटेंट मिलता है सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो चीज़ें भी आप कंप्लीट करते रहें तो आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। आज हम बात करेंगे जो यूनिट फर्स्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम में, उसके मैं कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ, उसके बारे में चर्चा करते हैं। थ्योरेटिकल यूनिट है और इसमें जो है मेमोराइज वाली चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें आप रिवाइज़ करोगे तो वो चीज़ें याद रहेगी। थ्योरेटिकल है मतलब इसका मतलब ये नहीं मानना कि सरल है, रीडिंग करना पड़ेगी, रिवाइज़ करना पड़ेगी, तब जाके ये चीज़ें जो है कंप्लीट होती हैं, मेमोराइज़ करनी पड़ती है। तो ये क्वेश्चन कुछ लेके आए हैं और जो भी साथी जो है अभी दो महीने का टाइम बचा है, जो भी कोर्स लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। मेरे पास क्या है कि कई साथियों के एग्ज़ाम के पाँच दिन पहले कोर्स परचेस करते हैं साहब, मैं मना करता हूँ, लेकिन नहीं सर हमको तो कुछ चीज़ें पढ़ लेंगे, टेस्ट सीरीज़ में कुछ क्वेश्चन पढ़ लेंगे, या फिर एक दिन पहले तक मेरे पास पीजीटी के लिए कोर्स के लिए कि सर हमने तो आज ही आपका वीडियो देखा पहली बार यूट्यूब पर और हम तो कल कल एग्ज़ाम है, परसों एग्ज़ाम है, तो ऐसा नहीं करना, मैं उनको फिर कोर्स के लिए मना करता हूँ। तो अभी टाइम है दो महीने, अभी भी अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करो तो कर सकते हो, अदरवाइज़ फिर जैसे समय निकल जाएगा उसके बाद न तो कोर्स लेने का मतलब रहेगा और न ही ज़्यादा आपकी प्रिपरेशन का कोई मतलब रहेगा। दो महीने हैं, आप रिवाइज़ कर सकते हो, चीज़ों को समझ सकते हो। एक दो दिन तो उनको चीज़ों को अरेंजमेंट करने में और समझने में लगता है, तो लास्ट टाइम में कुछ नहीं होता है। आ, अपना पेशेंस बनाए रखिए, धैर्य बनाए रखिए और माइंड को संतुलित रखिए और जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उनको पढ़ते रहे, उस टाइम पे उसी पर कॉन्सेंट्रेट रखिए। ऐसा नहीं कि सारी चीज़ें एक साथ पढ़ लेना, जो पढ़ रहे हैं उसको कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ते रहें। चलिए आज हम बात करें जो यूनिट फर्स्ट है उसके कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ और अच्छे क्वेश्चन है, हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साहब, इनमें से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं साहब। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने हाजिर है साहब, फादर ऑफ रस स्किल is, रस स्किल के फादर कौन है साहब? तो रस स्किल के जो फादर हैं वो किसको कहा जाता है? जब आपने पढ़ रखा होगा थ्योरेटिकल पोर्शन तो आप कहोगे कि रस स्किल के फादर जो है वो नागार्जुन को कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे थोड़ी इंग्लिश हिंदी का कोई मैटर नहीं करता है, थोड़ा जो वर्ड है वो सारे, जैसे ये रस वर्ण, अब ये अंग्रेजी में लिखा हुआ है लेकिन है वो हिंदी वर्ड से लिया गया, हिंदी से लिया गया है। तो रस word is used for which metal, किस मेटल के लिए रस वर्ड यूज़ किया गया है? तो जब आप ये चैप्टर पढ़ोगे यूनिट फर्स्ट तो उसमें बार बार आएगा कि जो मरकरी से रिलेटेड है कई सारे जो है रस बनाए गए हैं, कई सारी जो है इससे रिलेटेड औषधियाँ बनाई गई है, मेडिसिन बनाए गए हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? मरकरी। ओके, अगर पढ़ रखा होगा तो आप यहाँ पे कोई ये नहीं है, बस याद है, मेमोराइज है तो वो कर पाओगे, अदरवाइज आपका ध्यान दूसरी तरफ भी जा सकता है। राइटर ऑफ रसवर्ण, रसवर्ण के राइटर कौन है साहब? तो रसवर्ण का रसवर्ण, है ना, रसवर्ण के जो राइटर हैं साहब वो कौन है? इसका जो सही ऑप्शन है गोविंदाचार्य। गोविंदाचार्य ने जो है रसवर्ण इनकी जो है इन्होंने लिखा था साहब, ठीक है। और अगर हम नागार्जुन की बात करें तो नागार्जुन ने रस रत्नाकर, आरोग्य मंजरी, योग सार, ये इनके लिए आ जाता राइटर, इन, इस इन्होंने लिखा किसने? नागार्जुन ने। <coughs> तो रसवर्ण तो गोविंदाचार्य का है। फिर अगर वाग्भट्ट की बात आए तो वाग्भट्ट ने रस रत्न रस समुच्चय, रस रत्न रस समुच्चय की बात करी थी, रस रत्न रस, और यशोधर ने रस प्रकाश सुधाकर, इनका है रस प्रकाश सुधाकर। तो सभी में कितना कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं। तो जब नागार्जुन की बात करोगे तो रस रत्नाकर, आरोग्य मंजरी के राइटर हैं। गोविंदाचार्य की बात करोगे आप तो रसवर्ण या रसारवर्ण ऐसा भी बोल सकते हो। वाग्भट्ट की बात करोगे तो वाग्भट्ट ने रस रत्न रस समुच्चय की बात करी है। यशोधरा की, यशोधर की बात करोगे तो रस प्रकाश सुधाकर यशोधर के ने लिखी है, यशोधर उसके राइटर हैं। मेरी बात समझ रहे? तो ये, ये चीज़ें याद रखने की चीज़ें हैं, मेमोराइज करने की चीज़ें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। राइटर ऑफ रसेंद्र मंगल, रसेंद्र मंगल के जो राइटर हैं वो कौन है साहब? रसेंद्र मंगल के, रसेंद्र मंगल के राइटर, तो रसेंद्र मंगल के राइटर भी है नागार्जुन है साहब, याद रखना, रसेंद्र मंगल के राइटर भी है नागार्जुन है। तो नागार्जुन ये डी वाला ऑप्शन इसका सही है। Who wrote अष्टांग हृदय, तो अष्टांग हृदय का तो कई बार इलेवन ट्वेल्थ वालों को पढ़ाते हैं बच्चों को, तो अष्टांग हृदय की बात आती है तो अष्टांग हृदय किसके द्वारा लिखा गया है? वाग्भट। तो इनकी कृतियाँ जरूर याद कर लेना, क्या क्या किसने किसके बारे में बताया, किसके बारे में लिखा, तो यहाँ पे इसका आएगा वाग्भट, है ना। एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। महारस, उपरस, सामान्य रस, यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनेगा। तो इनमें महारस कौन सा है, इनमें महारस कौन सा है? तो महारस जो है वैक्रांत, वैक्रांत जो है वो क्या है? महारस है। वैक्रांत इसका सही ऑप्शन होगा, महारस है। महारस, उपरस और सामान्य रस, रस है ना। तो इनका क्लासिफिकेशन पूरा याद करना पड़ेगा कि कौन से महारस है, कौन से उपरस है, ठीक है, कौन से सामान्य रस है। मेरी बात समझ रहे हो ना? जैसे महारस में अगर मैं इनका अगर मेमोराइज करना चाहो तो कर सकते हो। महारस में बहुत सारी चीज़ें हैं। महारस में अभ्र, वैक्रांत, भाषिक, विमला, शिलाजतु, सास्यक, चपला, रसक, नामी अजीब टाइप के हैं। मेरी बात समझ रहे हो? तो ये है कौन से महारस। जब आप उपरस में जाओगे तो उपरस कौन कौन से हैं? गंधक है, गैरिक है, कशिश है, सुवरी है, लालक है, मनशिला है, अंजन है, कंकुष्ट है, इनको कहते हैं उपरस। फिर बात करें सामान्य रस कौन से होते हैं, तो सामान्य रस में कोयला, गोरी पाषाण, नवसार, वराटक, अग्निजार, लाजवर्त, गिरी सिंदूर, हिंगुल और मृदांड श्रृंगकम, मृदांड श्रृंगकम। तो हिंदी से भी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें, कुछ संस्कृत वर्ड भी आ रहे हैं इसमें। तो चलिए अब हम बात करें, क्या बात करें, महारस कौन सा है इसमें। तो महारस जो होता है इनमें कौन सा है महारस, अभी बताया वैक्रांत है महारस साहब, वैक्रांत, वैक्रांत महारस है। उपरस कौन सा है, अभी मैंने कुछ चीज़ें बताई, अगर याद रही होगी तो उपरस में क्या है, गैरिक, गैरिक क्या है, उपरस है, है ना। <coughs> उपरस कौन सा है इसमें, उपरस जो है वो है गैरिक, ये उपरस है। कामन रस बताओ इसमें, कामन रस कौन सा है साहब, कामन रस की बात करो तो सामान्य रस में यहाँ पे दे रखा है गोरी पाषाण, गोरी पाषाण, तो गोरी पाषाण ये रहा, गोरी पाषाण, ये कामन रस है। ओके, और भी कौन से कामन रस में, मतलब सामान्य रस में कोयला, गोरी पाषाण, नवसार, वराटक, अग्निजार, ये सभी क्या है, कामन रस है। ठीक है, तो यहाँ से महारस, उपरस, कामन रस मेमोराइज करना है। मेटल इज, मेटल कौन सी इसमें दिख रहा है, यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा हुआ है, तो नाग लेड को कहते हैं, इसका नाम है नाग लेड, तो ये जो है मेटल है। ठीक है, रसक ये ये नहीं है, ये तो रस उपरस सामान्य रस में से होगा, तो ये है। तो मेटल कौन सी इसमें, लेड है, कौन सा है, लेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोरेक्स है, बोरेक्स क्या है साहब, बोरेक्स क्या है, क्या एसिड है, क्या बेस है, क्या पॉइजन है या सॉल्ट है। तो बोरेक्स को क्या कहा जाता है, बोरेक्स क्या है, एक बेस है साहब, क्या है, एक बेस है। बोरेक्स क्या है, एक बेस है, बेस है। ठीक है, तो ये जो है इन चीज़ों को फर्स्ट चैप्टर को मेमोराइज़ करने की ज़रूरत है, और जिन साथियों को कोर्स लेना हो वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी और WhatsApp नंबर भी मिलेंगे, लेना चाहो तो ले सकते हो, अदरवाइज़ खुद भी प्रिपरेशन करो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपको पंद्रह बीस नंबर क्वेश्चन का भी अगर कोर्स लेने से अगर फ़ायदा होता है तो घाटे का सौदा नहीं है, फ़ायदे का सौदा है। और अच्छे से प्रिपरेशन कीजिएगा। सभी को बेस्ट ऑफ लक साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।